Hello friends, आज मैं आपके साथ सिर्फ रेसिपी का वीडियो लेकर नहीं आई हूँ, लेकिन उसके साथ हमने हमारे घर पे Ganapati की स्थापना की थी, उसी का भी वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हाँ, थोड़ा सा वीडियो डालने में देर हो गई है, लेकिन कोई बात नहीं, भगवान का वीडियो डालना है तो उसमें टाइम क्या देखना है। तो यहाँ पर मैंने कैसे Ganapati की स्थापना हमारे घर में की और उसी के साथ भगवान के लिए प्यारे से Modak कैसे बनाए, वो दोनों चीज़ें आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैं डेकोरेशन के साथ स्थापना और रेसिपी सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले बापा को हम घर पे ला रहे होते हैं तो उसके लिए थोड़ी सी सजावट तो बनती है। यहाँ पर मैंने सोचा था कि मैं हाथ से ही पूरी सजावट करूँगी, तो उसके लिए मैंने एक फ्रेम रेडी की। इस तरीके से कार्डबोर्ड से मैंने सारे शीट्स को कट कर लिया था और उसकी एक मैंने फ्रेम रेडी की और यहाँ पर इस फ्रेम को ही मैं पूरा डेकोरेट करने वाली थी और कोई चीज़ यहाँ पर डेकोरेट नहीं कर रही थी। इस तरीके से मैंने शीट को इस फ्रेम के ऊपर लगा दिया और अब मैंने क्या किया, शीट्स के ऊपर इस तरीके की हरे रंग की मैंने लेस लगा दी थी, जिसे लाल और हरा बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है और शुभ भी माना जाता है। और उसके ऊपर मैं लगाने वाली थी इस तरीके के अलग-अलग कलर के मैंने फ्लावर्स रेडी किए कर लिए थे और उसी के साथ स्मॉल साइज़ के भी मैंने फ्लावर रेडी किए थे और मैंने लोटस कट किए थे। देखिए आप, उसको हाथ से ही मैंने कट किए थे, लेकिन बहुत ही प्यारे लग रहे थे। और थोड़े से मैंने और भी पेपर्स कट किए हुए थे क्योंकि ये शीट बहुत ही बड़ी मैंने बनाई थी और उसी के साथ सारी चीज़ें मैं इसके ऊपर ही स्टिक करने वाली थी और एक प्यारे सी शीट रेडी करने वाली थी। तो जिसे मैंने पर्पल कलर के पेपर्स दिखाए थे उसी तरीके से तीन पेपर्स मैंने लिए थे और उससे मैंने इस तरीके की बॉर्डर रेडी की थी। तो फ्रेंड्स, फाइनली हमारी जो शीट थी वो बनकर तैयार है। अब देखिए मैं इसको दिखा रही हूँ, बहुत ही प्यारी शीट बनकर तैयार हुई थी। बस ये एक शीट मैंने लगा दी थी और अब देखिए किसी कोई भी चीज़ की मुझे और डेकोरेट करने की ज़रूरत नहीं लगी। बहुत ही कलर भी बहुत ही अच्छा सा मैच हो रहा था और बहुत ही बढ़िया दिख रहा था। और अब बारी थी भगवान के लिए प्यारे से Modak बनाने की। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर इस कटोरी के नाप से चार कटोरी भर के बेसन ले लिया है। यहाँ पर आप कोई भी एक कटोरी घर की ले लीजिए और उसके हिसाब से सारी चीज़ें मेज़र कीजिए। और उसी कटोरी के नाप से एक कटोरी मैंने यहाँ पर सूजी डाली है। ये ऑप्शनल है, आपको सूजी नहीं डालनी है तो सिर्फ बेसन से भी ये लड्डू बन सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी भर के, यानी कि जो चम्मच है उस चम्मच के नाप से छः चम्मच भर के मैंने यहाँ पर घी लिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी का यहाँ पर फिक्स मेज़रमेंट नहीं है, बस इस तरीके का हमारा डो है वो होना चाहिए। जो कम लगे तो आप ऊपर से भी थोड़ा ऐड कर सकते हो। मैंने ये पूरी कटोरी भर के इसके अंदर यूज़ कर लिया है। तो अब हम इसका एक डो रेडी करेंगे। तो मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से गूंद लेती हूँ। यहाँ पर हमें सॉफ्ट डो रेडी करना है, इस बात का ध्यान रखें क्योंकि ये बेसन है और उसके साथ हमने सूजी भी डाली है।
तो यहाँ पर हमारा जो डो है वो बनकर तैयार है। अब देखिए बस ऐसा ही आपको सॉफ्ट रेडी करना है। अब हम क्या करेंगे, वापस से इसके ऊपर पानी डाल देती हूँ जिससे इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट में रखें तो ये सूख ना जाए। अब हम इसे रेस्ट दे देते हैं। 10 मिनट हो चुकी है और हमारा जो डो है वो आगे की प्रोसेस के लिए पूरा तैयार है। यहाँ पर मैंने इस तरीके की लोई लेके उसकी हम पूरी बेल लेंगे। जितनी साइज़ की आपको पूरी बनानी है उस हिसाब से आप आटा लेके उसकी लोई बना लें। यहाँ पर कोई फिक्स नहीं है कि मोटी रखनी है पतली रखनी है, बस आपको ठीक लगे कि हाँ इतनी साइज़ इनफ है और इससे अच्छे से फ्राई हो जाएगी, बस उतनी साइज़ आप रख सकते हो। देखिए मैंने यहाँ पर ये पूरी बेल ली है और इस तरीके की साइज़ मैंने यहाँ पर रखी है। यहाँ पर कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है तो मैं इसमें इसको फ्राई कर लेती हूँ। गैस की फ्लेम को आपको बहुत हाई नहीं रखना है, बस मीडियम फ्लेम पे आपको इसे फ्राई करना है। देखिए ये बिल्कुल भी फूलेगी नहीं, जैसे हम गेहूं के आटे की पूरी बनाते हैं और फूलती है वैसे नहीं होगी। ये बिना फूले और एकदम क्रिस्पी बनेगी क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है। तो motichoor के लड्डू जैसे हम बनाते हैं वैसा ही टेस्ट इस लड्डू का आता है। ये मोतीचूर के ही लड्डू बनते हैं, बस इसकी प्रोसेस अलग है। ये बहुत ही इजी पड़ती है और तुरंत तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने सारी पूरियाँ बना ली है। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, तब तक हम बना लेते हैं चाशनी। तो एक पैन ले लिया है और उसमें हम डालेंगे चीनी। इसी कटोरी के नाप से मैंने दो कटोरी यहाँ पर चीनी ली है, इसे मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। और यहाँ पर मैंने पानी भी उसी कटोरी के नाप से पानी लिया है। देखिए यहाँ पर मीठा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, बस उसका जो मेजरिंग है वो कहीं इधर उधर नहीं होना चाहिए। फ्लेवर के लिए मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है और इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, मैंने थोड़ा यहाँ पर फूड कलर ले लिया है, आप अपने पसंद का कोई भी कलर डाल सकते हो। और उसी के साथ दो मैंने नींबू के टुकड़े रख दिए थे, जिससे क्या हो कि चाशनी थोड़ी भी ठंडी हो तो उसको क्रिस्टल ना हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। बहुत ज़्यादा यानी एक तार की चाशनी करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बस आप हाथ में लो और चिपचिपापन लगे और लगे कि हाँ अभी तार तैयार हो रहा है, बस उतनी ही आपको चाशनी बनानी है। तो चाशनी यहाँ पर तैयार हो चुकी थी। अब हम क्या करेंगे, जो पूरी है वो ठंडी हो चुकी है तो उसे तोड़कर इस तरीके से मिक्सी जार में डाल देंगे और उसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर आपको बहुत ही महीन नहीं पीसना है, थोड़ा सा इसे दरदरा रखना है, इस बात का ध्यान दें। यहाँ पर आप देखिए कि मैंने सारी पूरी को इस तरीके से ग्राइंड कर लिया है और ये थोड़ा सा दरदरा है। चाशनी जो है वो हमारी रेडी थी, बस लो फ्लेम पे मैंने ऐसे ही उसे छोड़ दिया था। और अब हमने जो पीस के रखा है उस पाउडर को इसके अंदर डाल देंगे। हाँ फ्रेंड्स, डालने से पहले जो नींबू के टुकड़े हैं उसे निकाल लीजिएगा, मैं भी भूल गई थी लेकिन बाद में मैंने निकाल लिए हैं। गैस की फ्लेम को एकदम लो रखिएगा और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मिक्स करने के बाद एकदम गीला सा ये टेक्सचर है, लेकिन कोई बात नहीं, इसे हम थोड़ा सा पकाएंगे, उसके बाद ये अच्छे से हमें हमें जो चाहिए वो टेक्सचर में आ जाएगा। यहाँ पर आप देखिए कि ये हार्ड थोड़ा सा हो चुका है, तो ये हमारा जो डो है वो बिल्कुल तैयार है। इसे ठंडा करेंगे तो और भी थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। तो अभी मैं गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। 20 से 25 मिनट के बाद आप देखिए कि ये ठंडा हो चुका है। हल्का सा गर्म हो तभी आपको लड्डू बनाना स्टार्ट करना है। आप हाथ से भी लड्डू बना सकते हो। मैं अभी Ganapati बापा के लिए बना रही थी तो मेरे पास इस तरीके का Modak का मोल्ड था, तो मैंने सोचा कि हम Modak ही बनाते हैं, वो बहुत ही प्यारे भी दिखते हैं और पसंद भी आते हैं। तो इस तरीके से ये मोल्ड की वजह से बहुत ही सिंपल हो जाता है। आप देखिए तो हमारे प्यारे से बापा के लिए प्यारे से Modak बनकर तैयार है। देखिए तो मैंने इसी तरीके से सारे Modak बना लिए हैं और बहुत ही प्यारे बनकर तैयार हुए हैं। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जैसे आप motichoor के laddu खाते हैं वैसा ही इसका टेस्ट आता है।
तो अब हम सारे तैयार हो चुके थे और जल्दी से Ganapati बापा को हमारे घर पे लाने के लिए। तो यहाँ पर हमारे कलीग के घर पे ही हमने Ganapati बापा को रखा था। वहाँ से विशाल अपने हाथ से लेकर Ganapati बापा को हमारे घर पे लेकर आ रहे थे। यहाँ पर आप देख सकते हो बच्चे भी बहुत ही सारे एक्साइटेड है और बहुत ही खुश है। हमारे कलीग्स भी हमारी खुशियों में शामिल हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि कहा जाता है कि Ganapati बापा को जब घर पे लाते हैं तो जो उनको लाता है उनका भी आपको अच्छे दिल से स्वागत करना चाहिए। तो मैं भी वैसे ही मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे का स्वागत कर रही हूँ और Ganapati बापा को हमारे घर में ला रहे हैं। और अच्छे से हमने Ganapati बापा की स्थापना कर ली हमारे घर में और बहुत ही खुशी मिलती है।
फिर Ganapati बापा के ऊपर हमने जो चुनरी रखी थी उसे हमने हटा लिया और देखिए हमारे प्यारे से Ganapati बापा। और अब हमने चालू की पूजा, क्योंकि जो पूजा विधि पहले हम आरती से पहले करते हैं वो सारी चीज़ें मैंने पहले जान ली थी और दिमाग में फिट कर ली थी कि इसके बाद ये करना है। उसी तरीके से सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे की। कोई चीज़ इधर से उधर हो जाती है लेकिन कोई बात नहीं, बापा हमारे बहुत प्यारे और बहुत बड़े दिल वाले होते हैं तो माफ़ कर देते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें बिना भूले मैंने अच्छे से इसे कर लिया और यहाँ पर हमारी जो पूजा है वो भी मैंने इस तरीके से पूर्ण कर ली और बापा की पूजा अर्चना की। देखिए, और अब हम यहाँ पर कलश, जो पानी का कलश रखते हैं उसे भी मैंने रेडी करके रखा था। बस उसके ऊपर हल्दी कुमकुम डालने की ज़रूरत थी, वो भी हमने डाल के इस कलश को भी हमने बापा के पास में स्थापित कर दिया। और अब हम आरती की शुरुआत करेंगे। तो उसी के लिए मैंने पहले बापा को हार पहना लिया और अब हम आरती करेंगे। तो सारी पूजा यहाँ पर अच्छे से हो गई।
यहाँ पर मैंने प्यारे से Modak और उसी के साथ पंचामृत बनाया था, उसका भोग लगाया था Ganapati बापा को और सारे भक्तजन बापा को भोग लगाने के लिए भजन कीर्तन कर रहे थे। यहाँ पर आप देखिए बच्चे भी बहुत ही खुश है और बहुत ही अच्छा माहौल था। मैंने मेरे घर पे तीन दिन के लिए Ganapati स्थापना की थी, तो पहला दिन यानी स्थापना दिन मैंने आपके साथ शेयर किया, उसी के साथ मैं विसर्जन का दिन भी आपके साथ जल्दी से शेयर करने वाली हूँ। इसी के लिए अभी तक मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में Ganapati बाप्पा मोरया ज़रूर लिखिएगा।